agra के आगरा फोर्ट के दीवान-ए-आम की छत और दीवारों में दरारें आ गई हैं। दीवारें काफी गहरी और बड़ी हैं जो देखने में खतरनाक लग रही हैं। ये दरारें agra किले की खूबसूरती को नुकसान पहुंचा सकती हैं।
उखड़कर गिरने की आशंका है। ये दरार
कहा जा रहा है कि तेज आवाज की वजह से दीवान-ए-आम की दरारें गहरी हो गई हैं। बता दें कि जी ट्वेंटी समिट में भाग लेने के लिए 20 देशों के 145 प्रतिनिधि agra आए थे। विदेशी मेहमानों के लिए world heritage monument Agra fort में 11 फरवरी को प्रोजेक्शन मैपिंग के साथ लाइट एंड साउंड शो का आयोजन किया गया था। कुछ लोग इन दरारों को इस कार्यक्रम से भी जोड़कर देख रहे हैं। वहीं दीवान-ए-आम की गहरी दरारों ने पुरातत्व विभाग की चिंता बढ़ा दी है। इसको लेकर दीवान-ए-आम के हिस्से में पर्यटकों के जाने पर रोक लगा दी गई है। पुरातत्व विभाग ने हिस्सों को चिन्हित कर बैरिकेडिंग कर दी है। किले के दीवान-ए-आम में दरारें कैसे आईं, इसको लेकर एएसआई के अधिकारी कैमरे के सामने कुछ भी बोलने और बताने के लिए तैयार नहीं हैं। चर्चा है कि लाइट एंड साउंड शो के रिहर्सल के दौरान 40 डेसिमल के मानक से ऊपर साउंड बजाया गया था, जिसकी वजह से दीवान-ए-आम में गहरी दरारें आ गई हैं या पहले से आई दरारें आवाज की धमक के कारण गहरी हो गईं।
agra किले के दीवान-ए-आम की छत और दीवारों में दरारें आ गई हैं, जिसको लेकर अब एएसआई सतर्क हो गया है। दरअसल बीते दिनों जी ट्वेंटी के प्रतिनिधिमंडल agra दौरे पर था और यहाँ पर agra के agra किले में एक लाइट एंड साउंड शो का आयोजन किया गया था। बताया जा रहा है उस लाइट एंड साउंड शो के बाद इसमें दरारें देखी गई हैं, जिसने एएसआई की चिंता बढ़ा दी है। आप देख सकते हैं हम इस समय agra किले पर ही स्थित हैं, जहां इस agra किले के अंदर दीवान-ए-आम की छत और दीवारों में दरारें आ गई हैं। दरारें काफ़ी गहरी और बड़ी हैं, जो देखने में खतरनाक लग रही हैं। कहा जा रहा है इससे छत या दीवार उखड़कर गिरने की आशंका है। ये दरारें agra किले की खूबसूरती को नुकसान पहुंचा सकती हैं। दरारें आने को लेकर कहा जा रहा है कि तेज आवाज की वजह से दीवान-ए-आम की दरारें गहरी हो गईं। दीवान-ए-आम की गहरी दरारों ने पुरातत्व विभाग की भी चिंता बढ़ा दी है। इसको लेकर दीवान-ए-आम के हिस्सों में पर्यटकों के आने जाने पर रोक लगा दी गई है। पुरातत्व विभाग दीवान-ए-आम के हिस्सों को चिन्हित कर बैरिकेडिंग कर दी गई है। वहीं इस पूरे मामले को लेकर जब हमने एएसआई के अधिकारियों से बात करने की कोशिश की तो वो इस विषय पर कुछ भी बोलने से कतराते नजर आए। Punjab Kesari टीवी के लिए agra से बृजभूषण।
हमसे जुड़े रहने के लिए हमारे YouTube चैनल को Subscribe करें और नई वीडियो की नोटिफिकेशन के लिए बेल आइकॉन को दबाएं। अगर आप ये वीडियो Facebook पर देख रहे हैं तो लाइक ज़रूर करें और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। धन्यवाद।